हमीरपूर में दो दिन के भीतर नियमों की अभेलना करने पर दस शादी समारोखों के आयोचकों के चालान किये गए हैं इन आयोचकों से 15,000 रुपए जुर्माना वसूला गया है ये जुर्माना हमीरपूर तहसील और सदर्थाना की स्यूंक्त टीम ने मौके पर चालान काट कर वसूल किया है अधिकतर चालान मास्क का प्रियोग ना करने पर किये गए हैं जबकि एक चालान 50 से अधिक लोगों के शादी में एकत्र होने पर किया गया है हमिरपूर में दो दिन के भीतर नियमों की अवहिलना करने पर दस शादी समारों के आयोज को केच चलान किये गए है तहसीलदार हमिरपूर अशोक पठानिया ने कहा कि S.T.M. हमिरपूर की तरफ से 6 फ्राइंग स्कॉाइड गठित किये गए है ये शादी समारों में जाकर व्यवस्था का जायजा ले रहे है उन्हें कहा कि सभी टीम ये शादी समारों में जाकर व्यवस्थाओं की जाच कर रही है और दो दिन के भीतर दस चलान किये जा चुके हैं उन्हें कहा कि इसमें 15,000 रुपे का जुर्माना भी वसूला किया है। अधिकतर जगों पर मास्क ना पहनने पर भी चलान किये गए हैं। ऐसा नहीं है कि हर शादी समारोह में आयोजक या लोग नियमों का उलंगन कर रहे हैं। कुछ समारोह में नियमों का पूरी तरह से पालन नहीं किया जा रहा है। वो बीना मास्के हैं। जो लोग समरोह स्थल पर बीना मास्के पाए जा रहे हैं। उनका एक जार रुपे का चलान हम कर रहे हैं। पुलिस सेक्रिकेत हैं जो पुलिस पार्टी भी मारे साथ मौजूद है। इसके लावा आज हमने गाउं बाग कुठेडा में एक समरोह कंजिक्शन किया जहां पर पचास यदिक ग्यादरिंग पाई गी। और मौके पर पुलिस पार्टी द्वारा पांथ जार रुपे का चलान जो है वो बसूल किया गया। इसी प्रकार हमने आज कोई 10 के करीब समरोह कंजिक्शन किया है। ज्यादा समरोह में COVID-19 के दिशा निर्देशों की पालना की जारी है। लोग भी कम हैं और जागरुक हैं लोगों द्वारा मास्क पहना जारा है। सुशल डिस्टेंस का पालना करवाई जारी है। इसके तरिक्त 7000 के करीब जो हमारा फ्लाइंग स्प्रेड है इसने कल वसूल किये थे। और आज भी 4000 के करीब जो है चलान राशी बाइलेशन की हमने वसूल किये। और इसके साथ ही हम प्री मेरिज काउंसलिंग भी कर रहे हैं। जैसे जहां पर अभी कल शादियां होनी हैं। हमारी पार्टी द्वारा लोगों को जागरू किया जा रहा है। कि दिशाने देशों की पालना की जाए, सोशल डिस्टेंस, मास्क। और इसके तरिक्त जो एक प्रमुक्ष चीज है जो हम देख रहे हैं। जो रसोईये हैं, उनका हम कोवी टेस्ट देख रहे हैं। तो इसका भी पुलीस पार्टी द्वारा पुलीस एक्ट के तहती चलान किया गया है।